Nameskar Dosto दोस्तों मेरा नाम NARENDER VIKRAM SHAH है। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं vrish Rashi के बारे में, जो बारह राशि हैं इसमें इसका दूसरा नंबर है। दोस्तों दोस्तों आज हम बात करेंगे इस राशि से कौन-कौन से रोग जुड़े हुए हैं और जो इस राशि के जातक होते हैं उनके क्या अवगुण होते हैं और इनको दूर करने के क्या-क्या उपाय होते हैं। तो दोस्तों बात है खास है इसका उपाय। तो दोस्तों समय को खराब ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। Nameskar Dosto दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आज हमारा विषय है vrish Rashi ke upay कौन-कौन से हैं। तो इससे पहले जानते हैं कि जो vrish Rashi के जातक होते हैं इनके क्या-क्या अवगुण होते हैं। दोस्तों इनका पहला अवगुण ये बताया गया है, यानी इनमें क्या कमी होती है, वो ये होती है ये लोग आलसी बहुत होते हैं। इनको जो काम पसंद का नहीं होता फिर इनमें इतना आलसी सुस्ती आ जाती है कि इनको उठाना भी मुश्किल हो जाता है। ये भी इनमें कमी है, ये हर काम को फिर कल पे टाल देते हैं। दूसरी बात दोस्तों इनमें यह है अधिक नींद लेना, ये सोते बहुत हैं, ये भी इनकी एक अवगुण है। दूसरा दोस्तों इनको खाने खाने का बहुत शौक होता है, इस कारण ये काफ़ी मोटे हो जाते हैं, तो ये भी इनका अवगुण है। दूसरा दोस्तों इनमें कमी होती है क्योंकि इस राशि में चंद्रमा का अधिक प्रभाव होता है, ये छोटी छोटी बात भी दिल पे लगा लेते हैं। इस कारण क्या होता है कि इनका ना अभी मान लो कोई डिस्कस कर रहे हैं, बहसबाजी कर रहे हैं, अगर इन्होंने मजाक किया तो ठीक, अगर सामने वाले ने मजाक कर दिया तो दिल पे ले लेते हैं। इस कारण ये बड़ा अड़ियल रवैया अपना लेते हैं, फिर किसी की बात मानते ही नहीं है और ज़िद्दी हो जाते हैं। ये भी इनमें कमी देखी गई है। दोस्तों इनमें दूसरा अवगुण बताया गया है समय का दुरुपयोग करना। दोस्तों ये लोग अधिक मौज मस्ती में, घूमने फिरने में अपना कीमती वक्त ख़राब कर देते हैं। दोस्तों अगर इनको किसी से प्रेम हो जाए तो ये इतने सच्चे प्रेमी होते हैं कि फिर ये किसी चीज़ को नहीं देखते और ना अपना करियर देखते हैं ना कुछ देखते हैं, उनसे दिल से मोहब्बत करना शुरू कर देते हैं। अगर इसी बीच उस सामने वाले पार्टनर ने इनका दिल दुखा दिया, फिर उस चीज़ से बाहर निकलने में बड़ा टाइम ले लेते हैं और जो कीमती समय होता है वो ख़राब हो जाता है। तो ये भी इनमें कमी है। दूसरा गुण इनमें क्या है, ये कानों के बड़े कच्चे होते हैं, जो लोग इनको कहते हैं और ये उसको जल्दी यकीन मान लेते हैं। दूसरी कमी क्या है, अपनी तारीफ़ सुनना बहुत अधिक पसंद करते हैं, जिससे इनके कारण थोड़ा बहुत अभिमान भी इनके अंदर आ जाता है। तो ये भी कमी है, जिस कारण कोई इनको छेड़ दे या कुछ बोल दे तो जल्दी गुस्सा करना भी शुरू कर देते हैं। जबकि ये लोग गुस्सा कम करते हैं, लेकिन अगर कोई इनसे ज़्यादा ही इनको तंग करे या कुछ बोले, क्योंकि अभिमानी अधिक, अधिक हैं, हर ये चाहते हैं कि हर व्यक्ति इनकी बात को सुने और माने, ये थोड़ी इनमें कमी होती है। और इनका एक विशेष अवगुण होता है, इनमें कामुकता अधिक होती है, यानी कि सेक्स के बारे में अधिक सोचते हैं। दूसरा अवगुण इनमें यह भी होता है, कभी-कभी ये लोग थोड़े स्वार्थी हो जाते हैं, थोड़ा अधिक अपने बारे में सोचना शुरू कर देते हैं, जबकि ये लोग बहुत दयावान होते हैं, सच्चे प्रेमी होते हैं, सच्चे मित्र होते हैं, पर थोड़े थोड़े कभी कभी ये स्वार्थी भी हो जाते हैं। दूसरी कमी इनमें ये होती है कि छोटी छोटी बातों को दिल पे लगा लेते हैं। जैसे यानी कोई कार्य नहीं हो पाया या किसने कुछ गलत कर दिया या कोई कर्जा इन पे पड़ जाए या कुछ ऐसा हो जाए तो ये बहुत चिंताएं करते हैं, बहुत टेंशन लेते हैं। थोड़ी कमी इनमें ये भी है। अब दोस्तों बात करते हैं इस राशि से जुड़े हुए रोग कौन-कौन से होते हैं। दोस्तों जो vrish Rashi के लोग होते हैं इनमें मौसम का बहुत जल्दी असर होता है, तो इनको सर्दी गर्मी जल्दी लग जाती है, जिसका इन्हें जुकाम होना, इन्फेक्शन होना, ये लगे रहते हैं। दूसरा दोस्तों इनको मूत्राशय के रोग बहुत अधिक होते हैं, जो हमारे गुप्त रोग होते हैं अधिक हो जाते हैं, जैसे इनके अंडकोश का बढ़ जाना, मूत्राशय हो जाना, ऐसे रोग भी इनको लगे रहते हैं। इन लोगों को खाने पीने का बहुत शौक होता है, इस कारण इन्हें मोटापा की शिकायत भी हो जाती है, जिससे इनको हृदय के रोग हो जाते हैं, शुगर होने की संभावना बनी रहती है। दूसरा दोस्तों शुक्र इसमें जुड़ा हुआ है तो इसलिए मूत्राशय तो है ही, साथ में कंठ यानी गले, गले के रोग भी होते हैं। अगर कोई मुसीबत इनको यानी कोई रोग आने वाला होता है तो इससे पहले इनके गले में दर्द होना शुरू हो जाता है, ये रोग भी इनको होता है। दूसरा रोग इनको होता है वीर्य विकार और कब्ज होना, ऐसे रोग भी इनको होते रहते हैं। फिर इनके जीवन में कौन-कौन सी घटनाएं घटती है ये बताता हूँ मैं आपको, क्योंकि इनको ना हमेशा कफ के रोग अधिक होते हैं, यानी कि छाती से ऊपर वाले रोग इनको बने रहते हैं। vrish Rashi के जो लोग होते हैं इनको तीसरे वर्ष में गिरने का भय बना रहता है। सोलह वर्ष में इनको सांप से काटने कटने का खतरा रहता है, दवाइयों से रिएक्शन होने का खतरा रहता है और करंट लगने का खतरा भी रहता है सोलह वर्ष की उम्र में। और पच्चीसवें वर्ष में इनको पानी से बड़ा खतरा रहता है। पच्चीस वर्ष में कोई भी व्यक्ति अगर vrish Rashi का हो, ज़्यादा नदी में गहराई में ना उतरे तो इनके डूबने का खतरा भी बना रहता है। जीवन के तीसवां वर्ष, पैंतीसवां वर्ष, छियालीसवां वर्ष, बावन वर्ष और छप्पन वर्ष, इन वर्षों में इनको शारीरिक कष्ट ज़्यादा होता है, तो इन वर्षों को इनको अपने शरीर का अधिक ख्याल रखना चाहिए। जिन लोगों का जन्म कृष्ण पक्ष में होता है ऐसे लोगों को फेफड़ों के रोग अधिक होते हैं और जिनका जन्म शुक्ल पक्ष में होता है उन लोगों को आपके मोटापे के रोग अधिक हो जाते हैं दोस्तों। दूसरी बात दोस्तों, वैसे तो इन लोगों को रोग कम होते हैं, पर अगर देखा गया है अगर इन्हों को रोग होते हैं तो इसी प्रकार के रोग देखे गए हैं दोस्तों। जो कृष्ण पक्ष में बच्चे जन्म लेते हैं vrish Rashi वाले, उनके जीवन थोड़ा कष्ट रहता है और शुक्ल पक्ष के जीवन में थोड़ा आराम रहता है, इतना फ़र्क है बस। अब दोस्तों बात करते हैं इसके उपायों के बारे में कि vrish Rashi के जातकों को कौन-कौन से उपाय करने चाहिए। दोस्तों इसका पहला उपाय यह है, जो vrish Rashi के लोग होते हैं इस पर शुक्र का बहुत अधिक प्रभाव होता है। अगर जातक शुक्रवार के दिन सफ़ेद गाय को मीठी रोटी खिलाए तो इससे भी इन राशियों को सुख मिलता है, इन जातकों को। दूसरा उपाय दोस्तों इसका यह है कि सुख शांति के लिए और धन के लिए अष्टलक्ष्मी माता का यंत्र सिद्ध करा के घर में या मंदिर में रखना चाहिए। दोस्तों, अगला उपाय इसका यह है, अगर जो vrish Rashi के जातक होते हैं छह मुखी रुद्राक्ष को धारण करें तो इनके लिए काफ़ी सुख होता है। दूसरा दोस्तों, अगर सात मुखी रुद्राक्ष पहने ये भी इनके लिए काफ़ी उपयुक्त होता है, क्योंकि ये शनि का कारक होता है और शनि इनके भाग्य कारक होता है। दूसरा दोस्तों, आपका बुध, बुध के लिए ये चार मुखी रुद्राक्ष पहने। और जो vrish Rashi के लोग होते हैं इनके लिए आपका जो बुध होता है वो धन भाव का कारक होता है और विद्या और संतान का कारक भी होता है। तो अगर ये चार मुखी रुद्राक्ष पहने तो काफ़ी अच्छा रहता है, लेकिन छह मुखी तो जरूर ही पहने। और अगला उपाय इसका यह है, माँ लक्ष्मी की पूजा करें या माँ लक्ष्मी के व्रत रखें, माँ दुर्गा की पूजा करें। माँ लक्ष्मी की पूजा करने से क्या होता है, इनके अंदर धन धान्य और सुख सुविधाएं बढ़ती रहती है। माँ दुर्गा की पूजा करने से क्या होता है, इनके अंदर उत्साह, ऊर्जा और जिद वो बनी रहती है, क्रोध भी कम आता है और अपने को कंट्रोल करने की क्षमता मिलती है अगर माँ दुर्गा की पूजा करते हैं। इनके लिए जो शुभ रंग बताया गया है वो बताया गया नीला, गुलाबी और हरा। इस रंग का उपयोग इनको करना चाहिए, ये भी इनके लिए अच्छा उपाय है। अगर ये कोई रतन पहनना चाहते हैं तो सबसे उपयुक्त रतन बताया गया इसका हीरा। और अगर हीरा नहीं पहन सकते हैं तो इसका ओपल हो गया, फिरोजा हो गया, जरकन हो गया, ये नग भी पहन सकते हैं आप लोग। दूसरा, अगर कोई छल्ला पहनना चाहता है तो इसका चांदी का छल्ला या प्लेटिनियम का छल्ला आपकी मध्यमा उंगली में पहन सकते हैं। लेकिन मैं आपको राय दूंगा, जब भी कोई स्टोन पहने या कोई भी नग पहने तो किसी ज्योतिष से परामर्श लेना अच्छा रहता है। और अगला उपाय इनको यह है कि इनको व्यायाम जरूर करना चाहिए। जो vrish Rashi के लोग होते हैं ये खाने पीने के बहुत शौकीन होते हैं, इसलिए मोटे हो जाते हैं। अगर ये व्यायाम करते रहेंगे तो इनका स्वास्थ्य अच्छा रहता है, तो इनको व्यायाम करना भी काफ़ी ज़रूरी है। और जब ये युवा होते हैं तो मौज मस्ती के चक्कर में नशे में पड़ जाते हैं, या फिर कोई लड़की दिल तोड़ दी तो भी नशे में पड़ जाते हैं। तो इनको कोशिश करनी चाहिए कि नशे से काफ़ी दूर रहें, क्योंकि नशा इनकी ज़िंदगी को ख़राब या बर्बाद भी कर सकता है। तो दोस्तों, हमेशा गलत चीज़ों से, गलत लोगों से हमेशा दूर रहें। बात प्रेम के लिए, जो vrish Rashi के लिए आपका कर्क राशि, वृश्चिक राशि और मीन राशि प्रेम करने के लिए काफ़ी उपयुक्त है। अगर इस राशि के लोग होंगे और उनसे आपके संबंध हैं तो ये आपको कष्ट कम देंगे और इनसे संबंध आपके अच्छे बने रहेंगे। तो दोस्तों, इसी के साथ मैं आप समाप्त करता हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।